Hi guys, my name is Saurabh and you are watching Mathur Tech. आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कुछ वाईफाई की सेटिंग्स। अगर आप एक ब्रॉडबैंड कनेक्शन यूज़ में लेते हैं तो आपके घर पे wifi router ज़रूर लगा हुआ होगा। तो आज इस वीडियो में मैं उसी wifi router की कुछ सेटिंग्स बताऊंगा, जिससे क्या है आपकी जो वाईफाई की सिक्योरिटी है वो भी काफ़ी अच्छी हो जाएगी, प्लस आपको जो वाईफाई की परफॉर्मेंस अभी मिल रही है उससे काफ़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस मिलेगी। मैं ये नहीं कह रहा कि आपके ब्रॉडबैंड की स्पीड मान लीजिए टेन एम बी पी एस है या फिर फिफ्टी एम बी पी एस है। अगर मैं जो सेटिंग्स बता रहा हूँ उसको करने के बाद में आपकी वन जी बी पी एस हो जाएगी या फिर three hundred M B P S हो जाएगी। ये मैं फालतू की बातें नहीं बता रहा, मैं आपको एक आप कह सकते हैं जेन्युइन सेटिंग्स बताऊंगा जिससे आपका राउटर भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा और आपका जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन में आपने जितने का प्लान ले रखा है उतनी स्पीड आपको प्रोवाइड होगी। देखिए, कहीं सारे मेरे पास में कमेंट्स आ रहे हैं कि लोग कहते हैं कि यार बार बार वाईफाई बंद हो जाता है हमारा, मतलब कनेक्टेड रहता है मोबाइल से लेकिन ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाता है दो मिनट के लिए, उसके बाद में फिर कनेक्ट होता है। तो ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर क्लियर करूंगा। आपके पास कोई सी भी कंपनी का राउटर हो, उसका जो gateway है उसमें एक बार आप लॉगिन कर लें। तो मेरे पास राउटर है TP link Archer C seven. Guys, most cases में अगर आपको मान लीजिए आपके राउटर का gateway नहीं पता है तो मोस्ट केसेस में one nine two dot one six eight dot zero dot one होता है या फिर one nine two dot one six eight dot one dot one होता है gateway. अगर फिर भी उन दोनों से आपका gateway पेज ओपन नहीं होता है तो राउटर के पीछे एक स्टिकर पेस्टेड होगा आपके, उस पर लिख रखा होगा gateway या फिर कुछ ऐसे नंबर लिखे हुए होंगे one nine two one six eight ऐसे कुछ लिखा हुआ होगा। तो आप जो वो नंबर है, जो आईपी है, वो यहाँ पर अगर आप टाइप करेंगे तो ऐसा कुछ आपको पेज ओपन होगा। ये जो पेज है ये TP link Archer C seven का है। हो सकता है कि आपका जो राउटर है उसका gateway पेज डिफरेंट हो इससे, लेकिन जो मैं आपको सेटिंग्स बताऊंगा वो लगभग लगभग कॉमन ही है सारे राउटर्स में। तो देखिए, आपका जो भी राउटर है उसके gateway में लॉगिन कर लीजिए आप। तो मेरे पास आर्चर सी सेवन है, इस पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। देखिए, आप फर्स्ट टाइम अगर आप लॉगिन करेंगे तो हो सकता है कि आपका जो राउटर है वो ऐसा कुछ आपको सेटअप का पेज ओपन करे। अदरवाइज अगर आपके मान लीजिए कनेक्शन अभी रनिंग में है, मतलब अभी एक्टिव है आपका कनेक्शन और राउटर आपकी जो आईएसपी है उससे कनेक्टेड है, तो फिर आपको कुछ ऐसा पेज ओपन होगा, ऐसा सेटिंग्स लिखी हुई होगी लेफ्ट साइड में, तो ऐसा कुछ आपके सामने पेज ओपन होगा। ये एक गाइस प्रीमियम कैटेगरी का राउटर है। हो सकता है कि आपके पास में जो नॉर्मल राउटर्स आते हैं वो हो, लेकिन जो मैं सेटिंग्स बताऊंगा वो आप उनमें भी अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले गाइस मैं बताता हूँ आपको वाईफाई की सेटिंग। तो आप वाईफाई सेटिंग्स में आ जाइए, जहाँ पे भी आपके राउटर में हो सकता है कि ऊपर यहाँ पर कुछ लिखा हुआ हो वाईफाई का, या फिर यहाँ पर लेफ्ट साइड में वायरलेस लिखा हुआ हो। कई राउटर्स में गाइज आपके डब्ल्यू एल ए एन लिखा रहता है, वायरलेस पूरा नहीं लिखते हैं, डब्ल्यू एल ए एन लिखा रहता है, तो उसका मतलब आप समझ जाइएगा कि वाईफाई की ही सेटिंग का है ये।
जैसे ही गाइस आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन होगा। गाइस जैसे ही ये पेज ओपन होता है तो आपको यहाँ पर सिक्योरिटी दिखेगा। सिक्योरिटी में आपको W P A oblique W P A two personal आपको सेलेक्टेड रहेगा। तो आपको क्या करना है, आपके हो सकता है कि राउटर में अलग अलग ऑप्शंस हो यहाँ पे, और जैसे कि मेरे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सिक्योरिटी जो सेलेक्ट हो रखी है उसके नीचे वर्जन पूछ रहा है। कई राउटर्स में क्या है, यहाँ पर इसके आगे ही लिखा रहता है, मतलब W P A two P S K dash करके ए ई एस लिखा रहता है। तो आपको क्या करना है, जो इसका वर्जन है वो W P A two P S K करना है और एनक्रिप्शन जो है वो ए ई एस सेलेक्ट करना है बाय डिफॉल्ट। हो सकता है कि वो T K I P plus A E S हो, लेकिन आपको ओनली ए ई एस पे टिक रहने देना है। password में गाइस जो भी password है वो यहाँ पर आप डाल दीजिए। फिर उसके बाद में आपको एक दिखेगा option channel width. Channel width में गाइस आपको बाय डिफॉल्ट ऑटो रहेगा, इसको आप चेंज करके 20 मेगाहर्ट्ज पे सेलेक्ट कर दीजिए। फिर गाइस यहाँ से आप सेव करेंगे तो एक बार हो सकता है कि आपका जो wifi है वो डिस्कनेक्ट हो, तो गाइस आप वापस कनेक्ट कर लीजिएगा और इस gateway में वापस लॉगिन कर लीजिएगा। गाइस ये तो हो गई आपके फर्स्ट सेटिंग। इस सेटिंग को करने के बाद में आपका जो राउटर है उसकी सिक्योरिटी जो है, जैसे मैंने आपको बताया W P A two P S K A E S हो गई, तो वो काफ़ी ज़्यादा सिक्योर्ड हो चुका है आपका राउटर। सेकंड जो गाइज आपको सेटिंग करनी है वो करनी है WPS जो होता है वाईफाई प्रोटेक्टेड सेटअप, उसको आपको डिसेबल करना है। अब डिसेबल कैसे करेंगे, और कुछ लोगों को पता नहीं होगा कि WPS होता क्या है। तो देखिए राउटर जो है आपका उसके आसपास या फिर आप देखेंगे कुछ बैक साइड में एक छोटा सा बटन दिया हुआ होगा और उस पर लिखा हुआ होगा WPS। इससे क्या होता है गाइस, जो मोबाइल होते हैं आपके, या फिर आप कह सकते हैं अभी जैसे अगर मेरा यहाँ से मैं आपको दिखाऊं अगर वाईफाई इनेबल हो तो, तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं टीपी लिंक का जो ये मेरा राउटर है, यहाँ से मैं अगर इसको कनेक्ट करता हूँ तो एक नीचे लिखा हुआ आता है you can also connect by pushing the button on the router. तो ये गाइस काफ़ी बड़ा एक लूप होल है सिक्योरिटी का, इसको आप हमेशा डिसेबल रखें। ये करता क्या है कि आपको अपने मोबाइल में या फिर जिस भी कंप्यूटर को आप कनेक्ट करते हैं वाईफाई से, तो उसमें password डालने की ज़रूरत ना पड़े। इसलिए क्या है, कंपनीज जो होती हैं, चाहे से कोई भी कंपनी हो, डिजीसोल, टीपी लिंक, डी लिंक, एक WPS का ऑप्शन देती है। जैसे ही आप जो बटन है राउटर पे WPS को वो प्रेस करेंगे और अपने मोबाइल में वाईफाई जहाँ password डालते हैं वो ओपन रखेंगे, तो ऑटोमेटिकली जो आपके वाईफाई है वो उसको कनेक्ट करने की परमिशन दे देगा। मतलब जो राउटर है वो आपके मोबाइल को कनेक्ट करने की परमिशन दे देगा और आप बिना password के भी कनेक्ट हो सकते हैं। तो ये जो सिक्योरिटी है ये काफ़ी, मतलब आप कह सकते हैं एक बहुत बड़ा लूप होल है, तो आप इसको हमेशा डिसेबल रखें। डिसेबल करने के लिए आपके यहाँ पर देखिए जैसे ही डब्ल्यू एल एन पे क्लिक करेंगे तो एक WPS का ऑप्शन आएगा। अब कुछ राउटर्स में गाइज यहाँ पे इनेबल डिसेबल लिखा रहता है, लेकिन मेरे पास जो टीपी लिंक का राउटर है आर्चर सी सेवन, इसमें यहाँ पे नहीं है। तो जिन लोगों के पास में टीपी लिंक के नए वाले राउटर्स हैं, तो इसमें क्या है, अगर आपको WPS disable करना है तो आपको बिल्कुल स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। यहाँ पे जो सिस्टम टूल्स लिखा हुआ है, इधर आने के बाद में आपको सिस्टम पैरामीटर्स में जाना है।
सिस्टम पैरामीटर्स में जाने के बाद में आपको यहाँ पे एक WPS का ऑप्शन दिखेगा, ये वाला, इसको आपको डिसेबल करना है। अगर आपके पास में TP link का कोई राउटर है जिसमें फर्मवेयर 2020 के बाद का डल रखा है, मतलब जुलाई अगस्त 2020 के बाद का डल रखा है, तो ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस होता है TP link के नए वाले राउटर्स का। पुराने जो राउटर्स आते थे उन पे गाइस यहाँ पे अगर जैसे ही आप वायरलेस पे क्लिक करेंगे तो WPS में सीधा सीधा ऑप्शन आ जाता था इनेबल और डिसेबल का। तो आप हमेशा WPS disable ही रखें। थर्ड जो सिक्योरिटी की मैं बात बताता हूँ, जो सेटिंग करनी है आपको फुल्ली सिक्योर्ड होना है तो आपका जो राउटर है इसमें आपने जब लॉगिन करा था तो आपको ये देखना है कि आपने password क्या डाला है। एक बार वो यूजर नेम या फिर password पूछता है आपसे, तो आपको ये देखना है कि यूजर नेम एंड password में आपने क्या डाला है। अगर एडमिन एंड एडमिन डाला है या फिर यूजर नेम में आपने एडमिन डाला है और password में वन टू थ्री फोर ऐसा कुछ डिफॉल्ट password डाला है, तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप उसको चेंज कर लीजिए, बिकॉज हो सकता है कि आप इन फ्यूचर किसी को वाईफाई का password दें और वो क्या है आपकी आईपी जो है, gateway जो है राउटर का, उससे लॉगिन करके आपके राउटर की जो सेटिंग्स हैं वो चेंज कर सकता है। तो बेटर है कि आप जो एडमिन हो राउटर के, जो एडमिनिस्ट्रेटर है, वो क्या करे कि जो password होता है लॉगिन करने का उसको चेंज कर ले। उसको चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे एक सिस्टम टूल्स का ऑप्शन दिखेगा, या फिर हो सकता है कि आपको कुछ एडवांस सेटिंग का ऑप्शन दिखे आपके राउटर पे। गाइज ये जो सेटिंग है ये हर राउटर में होती है, बस आपको थोड़ा सा फाइंड करना पड़ेगा। मेरे राउटर में सिस्टम टूल्स के अंदर है, तो यहाँ पे आपको एक दिखेगा एडमिनिस्ट्रेटर का ऑप्शन। एडमिनिस्ट्रेटर पे जाएंगे आप तो यहाँ पे आपसे पूछेगा ओल्ड password, न्यू password, ऐसे कुछ पूछेगा। हो सकता है कि आपके यहाँ पे कुछ password मैनेजमेंट लिखे या फिर सिस्टम मैनेजमेंट लिखे, आपको बस ये सेटिंग ढूंढनी है। इस पेज पे क्या है गाइज, मेरे पास यूजर नेम चेंज करने का ऑप्शन नहीं है। TP link ने मेरे को यूजर नेम चेंज करने का ऑप्शन नहीं दिया है। इसमें सिर्फ मैं अकाउंट का password चेंज कर सकता हूँ। हो सकता है कि आपके पास मान लीजिए डी लिंक का कोई राउटर है या फिर कोई डिजीसोल का राउटर है, उसमें आपके पास में यूजर नेम चेंज करने का भी ऑप्शन हो, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप दोनों चेंज करें, यूजर नेम भी और password भी। तो गाइज देखिए मेरे पास तो ये ऑप्शन नहीं है, तो मैं सिर्फ अभी password चेंज कर लेता हूँ। मेरे से पूछ रहा है ओल्ड password क्या था आपका, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ जो कि मेरा था एडमिन। यहाँ पे पूछ रहा है गाइस कि न्यू password आपको क्या रखना है। देखिए गाइस मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अपना जो वाईफाई का password है, जो भी आपने वाईफाई का password डाल रखा है वो आप इसमें ना डालें। आप इसमें कोई ऐसा password डालें जो सिर्फ आप ही को पता हो, आप उसको बार बार कहीं पे भी शेयर ना करते हो। तो यहाँ पर आपको एक यूनिक password डालना है, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। उसके बाद में गाइस आपको सेव करना है। देखिए गाइस मैंने जैसे ही सेव करा इसने मेरे को रीडायरेक्ट कर दिया वापस password में, क्योंकि मेरा जो एडमिन का जो password है वो चेंज हो चुका है। तो अब यहाँ पे गाइस अगर आपके राउटर भी रीडायरेक्ट कर देता है लॉगिन पेज पे आपको, तो आपको यहाँ पे जो password है वो आपको नया जो आपने डाला है वो एंटर करना है। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ मेरा वाला जो मैंने डाला था password.
अब गाइज देख सकते हैं आप ये लॉगिन हो चुका है। तो गाइज ये भी काफ़ी ज़्यादा मतलब एक तरह से आपके जो राउटर है उसको सिक्योर्ड बनाती है। फोर्थ जो सेटिंग है गाइज वो है ड्यूल बैंड जिनके पास राउटर है। देखिए गाइज आजकल तो लगभग लगभग सारे राउटर्स ही ड्यूल बैंड आने लग गए हैं। आपके पास अगर सिंगल बैंड राउटर है तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपके पास में ड्यूल बैंड राउटर है, जैसे कि मेरे पास है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ भी है और 5 गीगाहर्ट्ज़ भी है, तो इसमें क्या करना है आपको जो 5 गीगाहर्ट्ज़ की सेटिंग है, एक बार मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको देखनी है 5 गीगाहर्ट्ज़ की जो आपके सेटिंग है, इस पे आपको जाना है और इस पे आपको चैनल विड्थ दिखेगा। चैनल विड्थ मान लीजिए आपके यहाँ पे 80 मेगाहर्ट्ज़ या फिर 40 मेगाहर्ट्ज़ सेलेक्टेड है, तो इसमें आपको कर देनी है ऑटो, और जो चैनल है चैनल को आपको चेंज करना है और चेंज करने के बाद में आप इसको 36 कर दें या फिर आप इसको कर दें 148, ये 149 है, सॉरी 149 इसको कर दें। इससे होगा क्या कि आपके यहाँ पर जो प्रॉब्लम आती है, मान लीजिए आपका जो मोबाइल है वो बार बार वाईफाई से डिस्कनेक्ट हो जाता है, तो आपको क्या है ये सेटिंग करनी होगी, या तो आप चैनल कर दीजिए 36 या फिर कर दीजिए 149। ये गाइज एक डिफ़ॉल्ट चैनल है जो कि इंटरफेयर नहीं होते काफ़ी ज़्यादा। बाकी जो चैनल्स हैं गाइज वो इंटरफेयर करते हैं दूसरे जो चैनल्स आते हैं उनके साथ में, लेकिन ये जो दो चैनल्स मैंने आपको बताए हैं ये अगर आप करते हैं तो लगभग लगभग आपकी जो प्रॉब्लम है वाईफाई ऑटो डिस्कनेक्ट की वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। फिर भी अगर आपके सामने ये प्रॉब्लम आती है तो मुझे आप कमेंट्स में बता सकते हैं। गाइज अगर आपके मान लीजिए ये जो प्रॉब्लम है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में आ रही है तो आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में आपको जो चैनल है उसको या तो आप कर दें 1 या फिर आपको सेलेक्ट करना है 9 और या फिर आपको सेलेक्ट करना है 11। ये वाला जो 11 है इसको आपको सेलेक्ट करना है। ये अगर आप तीन में से एक चैनल सेलेक्ट करते हैं तो आपकी जो प्रॉब्लम है वाईफाई ऑटो डिस्कनेक्ट की वो सॉल्व हो जाएगी 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में भी। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे इसको आप सेव कर दीजिए। अब गाइज एक सेटिंग और बताना चाहूँगा मैं, आपके यहाँ पर जो भी आईएसपी का कनेक्शन आपके राउटर से कनेक्टेड है उसमें आप जाइए। अभी जैसे कि मेरे पास कोई भी आप कह सकते हैं अभी जो राउटर है कोई भी आईएसपी से कनेक्ट नहीं है अभी, लेकिन आपके यहाँ पर अगर राउटर आईएसपी से कनेक्टेड है तो आपको क्या है उस राउटर में WAN करके एक सेटिंग दिखेगी, या फिर आपको कोई नेटवर्क का ऑप्शन आएगा अगर आपके पास TP link का नया वाला राउटर है तो। बाकी ज़्यादातर राउटर्स में WAN का ऑप्शन आता है। WAN पे आप क्लिक करेंगे और आपको जाना है जो आपकी सेटिंग्स है कनेक्शन की, जहाँ पर आप क्रेडेंशियल्स डालते हो, आपके जो मतलब यूज़र नेम और पासवर्ड जो आईएसपी प्रोवाइड करता है, वहाँ पर आपको जाना है और वहाँ पे आईएसपी का जो डीएनएस सर्वर होता है उसको आपको चेंज करना है। उसको चेंज करने का रीज़न ये है, कहीं सारी आईएसपीज क्या है, मतलब एयरटेल है, जियो फाइबर है, या फिर जो आप कह सकते हैं रेल वायर वगैरह है, इनके जो डीएनएस सर्वर्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जो बीएसएनएल है या फिर आप कह सकते हैं आपके पास में कोई लोकल आईएसपी है, उसका जो डीएनएस है उससे बेटर है आप गूगल का डीएनएस यूज़ में लें।
उसमें क्या है, आपके जो मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि लोकल इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर से आपने कनेक्शन ले रखा है जो सिर्फ आपकी सिटी में ही चलता है, लेकिन आप उस कनेक्शन से कनेक्टेड होने के बाद में कोई वेबसाइट ओपन करते हैं तो वहां पर एक एरर आता है डीएनएस प्रॉब्लम। तो आपको क्या करना है, अगर वो आपके साथ में एरर आ रहा है तो आपको अपना जो डीएनएस सर्वर है उसको चेंज करना है। डीएनएस सर्वर चेंज करने के लिए आपको मैंने बता ही दिया है कि डब्ल्यू ए एन सेटिंग्स या फिर नेटवर्क वगैरह जहाँ पर लिखा हुआ है वहाँ पर आपको डीएनएस का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको प्राइमरी डीएनएस में तो डालना है, अगर ऑलरेडी कोई डीएनएस एंटर्ड है तो आप उसको रिमूव कर दें और यहाँ पर प्राइमरी डीएनएस में डालें आप 8.8.8.8। गाइस ये जो डीएनएस सर्वर है ये गूगल की तरफ से आता है, गूगल का डीएनएस सर्वर है, काफ़ी सिक्योर्ड है। आपका जो भी ट्रैफिक है इंटरनेट का वो राउट होगा तो वो इस डीएनएस सर्वर के थ्रू ही होगा और ये काफ़ी सिक्योर्ड डीएनएस है। ऐसा नहीं है कि यार आप कोई बैंकिंग वगैरह का ट्रांजैक्शन कर रहे हैं और आपका ये जो डीएनएस सर्वर है ये इंफॉर्मेशन जो है आपकी वो उठा के कहीं आप कह सकते हैं गलत जगह पे दे दे। ये जो डीएनएस सर्वर है ये गूगल का है, कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। सेकेंडरी डीएनएस आपसे पूछेगा। सेकेंडरी में ज़्यादातर लोग क्या करते हैं 8.8.4.4 डाल देते हैं, लेकिन मैं ये रिकमेंड नहीं करूंगा। आपको इसको चेंज करके करना है 208.67.222.222। ये गाइज ओपन डीएनएस का आप कह सकते हैं सर्वर है, डीएनएस सर्वर। ये भी काफ़ी अच्छी कंपनी है, ये भी काफ़ी सिक्योर डीएनएस है। तो आपको ये दोनों डाल के रखने हैं, इससे आपका एक पर्पस सॉल्व हो जाएगा कि जो वेबसाइट्स हैं वो आपको फास्ट लोड होने लग जाएगी और जो वेबसाइट आपको डीएनएस प्रॉब्लम का एरर देती थी वो भी अब एरर नहीं आएगा। इसको आप सेव कर दें। उसके बाद में जो नेक्स्ट सेटिंग है गाइज वो है टाइम की। कहीं सारे राउटर्स में लोग क्या करते हैं, कहीं सारे तो क्या 99% राउटर्स में टाइम जो है वो करेक्टली सेट नहीं होता है। उसकी वजह से जो वाईफाई है, इंटरनेट है, वो बार बार डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो आपको क्या है, अपने राउटर में टाइम भी सेट करना है। टाइम सेट करने के लिए आपके मान लीजिए आपके पास कोई भी कंपनी का राउटर है तो उसमें आपको एक एनटीपी करके कुछ सेटिंग दिखेगी, एनटीपी टाइम सर्वर या फिर कोई टाइम सेटिंग्स दिखेगी आपको, तो आपको वो फाइंड आउट करनी है। जैसे कि मैं अगर आपको मेरे राउटर की बात बताऊं तो मेरे राउटर में आप जाएंगे सिस्टम टूल्स में, तो यहाँ पर सबसे ऊपर दे रखा है टाइम सेटिंग्स, इस पर मैं क्लिक करता हूँ। आपके राउटर में जहाँ पे भी है आपको एक बार ढूंढ लेनी है। उसके बाद में आपको पूछेगा time zone. Time zone by default अगर आपके मान लीजिए आउट ऑफ इंडिया का कोई सेलेक्टेड है तो आप उसको चेंज करके GMT plus five thirty वाला कर लें, क्योंकि ये इंडिया का टाइम का है। तो मद्रास, कैलकाटा, बॉम्बे, न्यू दिल्ली इसको आप सेलेक्ट कर लें। अगर बाय डिफॉल्ट कोई यहाँ पे एनटीपी सर्वर लिखा हुआ है तो आप उसको रिमूव कर दें और जो मैं आपको टाइम सर्वर बता रहा हूं वो आप इसमें एंटर करें। तो यहां पर आप करें zero dot I N I N का मतलब India dot pool dot N T P dot O R G. ये गाइज एक इंडियन टाइम सर्वर है, pool dot N T P dot O R G की तरफ से ये प्रोवाइड होता है, तो ये काफ़ी एक्यूरेट टाइम बताता है। तो आप एक तो इसमें यहाँ पर ये एंटर करके रखें। अगर आपके राउटर में सेकंड का भी ऑप्शन हो कि भैया दूसरा अगर आप सर्वर बताना चाहे तो कौन सा बताएंगे, तो आप यहाँ पे डालिए three dot I N dot pool dot N T P dot O R G. Same ही है, बस आपने जहाँ पहले जीरो डाला था वहां पर अब आप थ्री डाल दीजिए और इसको आप सेव कर देंगे। जैसे ही आप सेव करेंगे आपका जो टाइम है वो इंटरनेट के थ्रू सिंक हो जाएगा। सिंक होने के बाद में आपका जो राउटर है वो अभी जो टाइम चल रहा है उसके साथ कनेक्टेड हो जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि आईएसपी जो होती है उसमें जो टाइम वगैरह रहते हैं उनका भी बहुत बड़ा रोल होता है। कई बार लोगों के क्या है टाइम सेटिंग्स की वजह से वाईफाई डिस्कनेक्ट हो जाता है, या फिर कई बार ऐसा होता है कि जो इंटरनेट है वो चलता चलता बंद हो जाता है। तो ये भी एक छोटा सा रीज़न हो सकता है कि यार आपके राउटर का जो टाइम है वो मतलब बहुत पुराना है, 1970 का टाइम लग रखा है उसमें, तो आप उसको चेंज करेंगे तो हो सकता है कि प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाए। गाइस जो लास्ट सेटिंग है वो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, आपको ये करनी नहीं है, मतलब एक तरह से सेटिंग नहीं है, बस एक थोड़ा सा आपको बैकअप रखना है, ताकि क्या है अगर इन फ्यूचर आपका राउटर आपको रीसेट करना भी पड़ जाए, मान लीजिए हैंग हो रहा है आपका राउटर या फिर बाय डिफॉल्ट पे कुछ भी मतलब प्रॉब्लम आ रही है, आपको रीसेट करना पड़ रहा है, तो आपको क्या है एक बैकअप फाइल रखनी है अपने पास में, ताकि ये जो सारे कॉन्फ़िगरेशंस हैं ये वापस नहीं करना पड़े आपको। तो आपको एक बैकअप फाइल रखनी है। बैकअप फाइल गाइस आप कैसे रखेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। आपके पास कोई भी कंपनी का राउटर हो उसमें एक बैकअप का ऑप्शन जरूर मिलेगा आपको। अब आपको फाइंड आउट करना है कि कहाँ पे है वो। मेरे केस में बैकअप एंड रीस्टोर ये लिखा हुआ है सिस्टम टूल्स में, तो यहाँ पर मैं जाता हूँ और यहाँ पे जाने के बाद में यहाँ पे लिख रखा है save a copy of your current settings. आपके हो सकता है कि कॉन्फ़िगरेशन बैकअप लिखा हुआ हो, बट बात सेम ही रहती है। आपको यहाँ पे बैकअप कर देना है। जैसे ही आप बैकअप करेंगे तो एक फाइल डाउनलोड होगी। फाइल को आपको एक सिक्योर्ड प्लेस पे रखना है। इन फ्यूचर अगर आपका राउटर फैक्ट्री डिफॉल्ट पे चला जाता है, मतलब रीसेट हो जाता है, तो आपको सिंपली क्या करना है, राउटर में लॉगिन करके आपको जो ये फाइल है ये अपलोड करके सेटिंग रीस्टोर करनी है। आपका काम दो मिनट में हो जाएगा, बजाय आप 15-20 मिनट या फिर आधा एक घंटा कॉन्फ़िगरेशन में रखेंगे। इससे बेटर है कि आपके पास एक बैकअप फाइल है, आप उसको अपलोड कर दो तो जल्दी से आपका काम हो जाएगा। तो गाइस ये जो सेटिंग्स मैंने बताई है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन सेटिंग्स से आपकी जो राउटर की परफॉर्मेंस है वो भी इंप्रूव होगी, प्लस आपके जो राउटर की सिक्योरिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव होगी। अगर आपको और भी कुछ सेटिंग्स पता है तो मेरे को आप प्लीज़ कमेंट्स में बताइएगा, और ये भी बताइएगा कि इन सेटिंग्स को करने के बाद में आपका जो राउटर है वो कैसा परफॉर्म कर रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है गाइस तो आप लाइक कर सकते हैं, अगर आपको ये वीडियो बेकार लगता है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। So thank you for watching this video guys, have a nice day.